नमस्कार, मैं सुनील आप सभी का EDUCATION PRABHA यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। आज मैं फिर से उपस्थित हूं जिसमें काउंसलिंग की कक्षा होगी और काउंसलिंग में भी ये मानवतावादी या प्रभाववादी सिद्धांत जिसको हम कहते हैं या परामर्शन कहते हैं, उसके ऊपर संपूर्ण चर्चा पर चर्चा करेंगे। तो आप वीडियो के अंत तक बने रहें और हाँ, लाइक और शेयर अवश्य करें, कमेंट अवश्य करें और साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। अब ये अगर हम जैसे कि यहाँ पर स्पष्ट है कि ये मानवतावादी या प्रभाववादी, इसको हम व्याख्यायित करेंगे, लेकिन इसको इससे पहले हम ये देख लेते हैं कि इसके इस सिद्धांत के समर्थक कौन-कौन हैं। तो हमें बहुत सारे नाम आते हैं। केम्प का नाम आता है, हूबर का नाम आता है, रोजर्स का नाम आता है, इत्यादि बहुत सारे ऐसे विद्वान हैं जिनका कि नाम इसके प्रबल समर्थक में आता है। अब ये अगर हम मानवतावादी या प्रभाववादी सिद्धांत, जिसका कि हम नाम से ही स्पष्ट है कि प्रभावशीलता इसमें बहुत ज़्यादा मायने रखता है, और ख़ास करके अगर हम इसकी शुरुआत कहें तो इसकी शुरुआत खास करके अस्तित्ववादी सिद्धांत से शुरुआत इसकी मानी जाती है। लेकिन इसमें प्रभावशीलता बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है कि किसी भी, क्योंकि इसमें आप जाने होंगे, क्योंकि हम कई बार आपको बता चुके हैं कि परामर्श की जो प्रक्रिया होती है, जो परामर्श की प्रक्रिया होती है, इसके मुख्य तौर पर दो अंग होते हैं, जिसमें एक क्या होता है, एक होता है परामर्शकर्ता और दूसरा होता है प्रार्थी। तो ये दो महत्वपूर्ण इसके अंग होते हैं परामर्श के, जिसमें कि एक परामर्शकर्ता होते हैं और दूसरे प्रार्थी होते हैं। प्रार्थी क्या करता है कि किसी भी समस्याओं को लेकर, आवश्यकताओं को लेकर, जनित समस्याओं को लेकर के, जिसमें वो इजी फील नहीं कर रहा है, अनईजी है, कंफ्यूज है, वो अपने आप में वो डिसाइड नहीं कर पा रहा है, मतलब बहुत सारी समस्याएं हैं, तो वो क्या करता है कि परामर्श के परामर्शकर्ता के पास जाता है। और इस सिद्धांत के मुताबिक परामर्शकर्ता क्या करते हैं कि अपनी प्रभावशीलता को, अर्थात अगर उनका व्यक्तित्व अगर बहुत ज़्यादा प्रभावी हो तभी तो इनकी प्रभावशीलता इस पर काम करेगा, अन्यथा की स्थिति में अगर ये प्रार्थी को अपना प्रभाव उस पर नहीं छोड़ पाए तो क्या प्रभावशीलता का सिद्धांत होगा? नहीं होगा। अर्थात अर्थात ऐसे परामर्श जिसमें कि जो परामर्शकर्ता होते हैं वो प्रार्थी के ऊपर अपना अपना व्यक्तित्व या अपना जो निजी उनका व्यक्तित्व है, उनकी जो प्रभावशीलता है, उनकी जो गुणवत्ता है, उनका जो ज्ञान है, उनका संपूर्ण व्यक्तित्व जो है वो इसके ऊपर बहुत अमिट छाप छोड़ने के लिए एक प्रकार से तत्पर होता है। अर्थात अमिट छाप जब छोड़ देता है तो हम इसको क्या कहते हैं, प्रभाववादी परामर्श कहते हैं। या फिर मना मानवतावादी हम किसको कहें तो मानवतावादी का मतलब भी यही होता है कि एक तो मान लीजिए कि जो हमारा व्यक्तित्व हो वो ऐसा हो जो हम किसी कोई भी हमारे सामने आए तो हम उसको क्या करें, अपने व्यक्तित्व के प्रभाव से उसको प्रभावित करें। दूसरी चीज़ इसमें दूसरा जो एंगल होता है वो एंगल ये होता है कि उसको मानवीयता के आधार पर कि मानवीयता क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, उसको मानवीयता के आधार पर उसको इतना ज़्यादा अभिप्रेरित करें कि वो हमारी मानवीयता से वो प्रभावित होकर के क्या करे, वो जो हम कहना चाहें या जो हम उसको एक निर्णय विशेष देना चाहें उस समस्या, जनित समस्याओं को लेकर के वो उस पर क्या करे, एग्री हो जाए। अब इसके जो मैंने कहा कि बहुत सारे जैसे कैंप हैं, हुबर हैं, रोजर्स वगैरह हैं, इन्होंने इसके कुछ सिद्धांत इसके दिए हैं जो कि इसके आधार सिद्धांत माने जाते हैं, जिसमें कि अनुभव की विलक्षणता, सीमाबद्धता हम लिख देते हैं कि अनुभव की विलक्षणता, सीमाबद्धता, फिर समग्रता और आत्म परिभाषा। अब इसमें देखेंगे कि इस पर ही ये, अर्थात ये जो चार इसके कंपोनेंट्स कह सकते हैं, आधारभूत सिद्धांत कह सकते हैं कि इसी पर ये संपूर्ण रूप से आधार प्रभावशाली, प्रभाववादी या मानवतावादी सिद्धांत परामर्श टिका हुआ है, जिसमें कि सबसे पहला आता है अनुभव की विलक्षणता। अर्थात ऐसे अनुभव उसमें विद्यमान हो जो कि परामर्शकर्ता होते हैं, उनमें उनकी बात हो रही है कि उनमें बहुत ज़्यादा अनुभवी वो हो। अगर किसी एकदम से बिना अनुभवी के पास अगर भेज दिया जाए प्रार्थी को तो क्या वो संतुष्ट हो पाएगा? नहीं संतुष्ट हो पाएगा। अर्थात परामर्शकर्ता का वहाँ पर अनुभवी होना अत्यंत आवश्यक तो हो, होता है। और न केवल अनुभव बल्कि अनुभव आ, क्या है कि अनुभव की विलक्षणता, वो अपने अनुभव की विलक्षणता से इस प्रार्थी को प्रभावित कर पाने में समर्थ हों, ऐसी विलक्षणता उसमें होनी चाहिए, अनुभव की ऐसी विलक्षणता होनी चाहिए, मानवीयता की ऐसी विलक्षणता होनी चाहिए। फिर आता है सीमाबद्धता। सीमाबद्धता से संबंध है कि जो भी परामर्शकर्ता के पास प्रार्थी आते हैं तो वो एक समयबद्ध तरीके से उनके पास आ, मतलब जो है वो एक समय सीमा के अंदर वो प्रार्थी को जो जनित समस्या को लेकर उपस्थित हुआ है उसको वो दूर कर पाने में समर्थ हो। तो यहाँ पर सीमाबद्धता भी बहुत, क्योंकि कोई भी आप देखेंगे कि किसी भी व्यक्तित्व के प्रभाव से प्रभावित तभी होता है जब उसमें सीमाबद्धता होती है, जब उसमें खुद कर्तव्यनिष्ठता होती है। तो सीमाबद्धता बहुत, क्योंकि अगर वो खुद ही टाइम के मान लीजिए कि पंक्चुअल नहीं है तो कहाँ से हो पाएगा। तो इसीलिए उसमें सीमाबद्धता की भी अत्यंत आवश्यक आवश्यकता होती है। दूसरे अर्थों में सीमाबद्धता की का मतलब है कि प्रार्थी जो भी समस्याओं को लेकर आए उसको परामर्शकर्ता क्या करें, सीमाबद्ध कर लें। जिस प्रकार से हम शोध में क्या करते हैं कि बहुत बड़ा टॉपिक होता है, लेकिन उस बहुत बड़े टॉपिक को हम उस एक सीमांकन में उसको सीमांकित कर देते हैं। ठीक उसी प्रकार से प्रार्थी जो भी जनित समस्या को लेकर आए उसको परामर्शकर्ता क्या करें तो उसको एक सीमा के अंदर निर्धारित कर दें, और जब सीमा के अंदर निर्धारित कर, कर पाएंगे तो निश्चित तौर पर उसमें निर्णय देने में भी क्या होगा, सहजता महसूस होगी। फिर आता है समग्रता। समग्रता का अर्थ है कि जो भी प्रार्थी की समस्या हो उसके संपूर्ण रूप पर वो ध्यान केंद्रित करें। ऐसा नहीं कि छोटी सी समस्या, मतलब कुछ इधर से ले लिया कुछ उधर से ले लिया और उसको कर दिया, ऐसा नहीं है। उसके सबसे पहले, क्योंकि समस्या की जब पहचान करते हैं तो संपूर्णतया पहचान करना होता है ना कि थोड़ा विशेष। तो समग्रता की पहचान करें तो वो इसके पहले आएगा। हालांकि ये जो सीमाबद्धता है इसके पहले कौन सा आएगा, यहां पर आएगा आपका समग्रता, सीमाबद्धता के पहले आएगा। तो समग्रता मतलब उस वो भी जो भी समस्याएं हैं उसके संपूर्ण भागों को वो देखें, परखें, जानें, अनुभव करें और फिर उसको सीमा में सीमांकित कर दें। इसके बाद आत्म परिभाषा। और फिर जब सीमाबद्धता कर देते हैं तो सीमाबद्धता करने के पश्चात क्या करेंगे, उसको वो आत्म परिभाषित करेंगे, वो खुद से उसको उस समस्याओं को परिभाषित करेंगे। परिभाषित करने के बाद विश्लेषित करेंगे, आप विश्लेषण भी लिख सकते हैं, विश्लेषित करेंगे और विश्लेषित करने के बाद वो एक ठोस निर्णय पर पहुंचेंगे, जिस निर्णय के कारण ये प्रार्थी क्या होगा तो अत्यंत प्रभावित होगा। और जब प्रभावित होगा तो उसको लगेगा कि नहीं, मुझे ऐसा करना चाहिए, जो परामर्शकर्ता कह रहे हैं वो वाकई सही है। उसको लगे कि हाँ ये वाकई हमारे लिए ही कह रहे हैं, तो वो डेफिनेटली प्रभावित होगा। और जब प्रभावित होगा तो उस पर ये जो परामर्श है वो काम करेगा, और यही इस सिद्धांत की मूल बात है। तो मुझे लगता है कि आसानी पूर्वक से, बहुत ज़्यादा ये टफ नहीं था, आसानी पूर्वक आप समझे होंगे। आप इसी प्रकार से पढ़ने के लिए EDUCATION PRABHA यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि आपको आने वाले सभी वीडियो मिलती रहे। धन्यवाद।